Welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो यार काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है, काफ़ी सारी अपडेट्स मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। यानी स्पोर्ट्स की अपडेट सारी आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले मिल जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो। एंड इसके बाद मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक अपॉर्चुनिटी मेरी टीम में काम करने का। तो काफ़ी सारी जो जॉब्स के टाइटल है वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर एक फॉर्म में डाल दिए है। आप लोग जिसमें भी इंटरेस्ट है आप लोग फॉर्म फिल करती है saumraj को लेकर। तो saumraj है वो ये चीज़ रिवील करते हैं कि हमारे को एक गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन बनती हुई दिख सकती है, जिसके थ्रू हमारे को कोई टीम जो बाहर जाती हुई दिखाई देगी, इंटरनेशनल खेलती हुई दिख सकती है। तो उन्होंने इस पर क्या बोला वो भी आप लोग देख
अभी इंडिया में मतलब कुछ कुछ बातें सुने हैं जिससे कि इंडियन प्लेयर्स शायद बाहर जाए किसी और के थ्रू, वो गवर्नमेंट की और होगी, मैं नाम, मेरे को नाम वाम तो नहीं पता, पर हम ये जस्ट एक रूमर सुने, क्या पता हो भी सकता है। और ये बहुत अच्छा मौका होगा हम जैसे ई स्पोर्ट्स प्लेयर के लिए, इंडियन ई स्पोर्ट्स प्लेयर के लिए, कि हम अपने देश को रिप्रेजेंट करें और नाम रोशन करना एक वही गोल है मेरा।
को बताने वाला हूँ यार कैसे आप लोग बहुत अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं जस्ट प्रेडिक्शन करके। एंड आप लोग कर सकते हैं वन एक्स से। तो वन एक्स में आप लोगों को ई स्पोर्ट्स का सेक्शन मिल जाएगा, वहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारे ई स्पोर्ट्स गेम्स मिल जाएंगे। एंड उस पर अगर आप लोग प्रेडिक्शन करते हैं तो आप लोग यार अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। एंड मैंने भी काफ़ी बार ट्राई करा है, तो आप लोग गेम्स पे जाओ एंड जाकर प्रेडिक्शन करो। एंड सबसे मजे की बात यह है कि अगर आप लोग मेरा promo code GameXnews use करते हो तो आप लोगों को ट्वेंटी थाउजेंड तक का बोनस मिलने वाला है। Easy withdrawal and easy deposit आप लोगों को वहाँ पे मिल जाएगा। तो यार ये बेस्ट ऐप है जहाँ पे आप लोगों को लोकल सपोर्ट भी मिल जाएगा। तो जल्दी जाओ वन एक्स को डाउनलोड करो एंड जाकर प्रेडिक्शन करो काफी सारे ई स्पोर्ट्स गेम्स पे एंड अर्न कर लो। एंड इसके बाद हमारे को क्राफ्टन जो एक बड़ा एक्शन लेती हुई दिखाई दी इनवाइटेड स्लॉट्स के ऊपर। तो इस चीज़ को रिवील करा saumraj ने अपनी स्ट्रीम पे, जहाँ पे उन्होंने बताया था कि इनवाइट्स जो है वो किस बेसिस पे रहने वाली है एंड कहाँ पे हमारे को इनवाइट देखने को मिलते हैं बड़ी टी टीम्स के।
और सुनने में आया है कि ये क्राफ्टन ने नए रूल्स निकाले, रूल्स एंड रेगुलेशंस, कि अब सारे टीम्स को क्वार्टर फाइनल से ही इनवाइट देना होगा और फाइनल्स में आपको अंडरडॉग्स भी रखना है, ऐसा कुछ है शायद से, मेरे को एग्जैक्टली पता नहीं, आपको पता है तो बताओ।
बाद बात करें aurum से रिलेटेड, तो आप लोगों को भी पता ही है हमारे को एक बहुत ही बड़ा GXR matter देखने को मिला था पास्ट में। अगर आप लोग यार बहुत पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आप लोगों को फुल डिटेल पता होगी, लेकिन आप लोगों को नहीं पता है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा अपनी पुरानी वीडियो का, जहां से आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो इस चीज़ के बाद हमारे को जो फिक्सेस है उनके साथ कल aurum देखने को मिले थे, जहाँ पे उन्होंने इस चीज़ के ऊपर बात करी, उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख लो।
वो चुप्पी, क्योंकि वो साइलेंस इतने टाइम तक गायब हो गए सडनली, क्योंकि मुझे लगता है कि हमने वो लाइक जिस जिस तरीके से यूट्यूब पे हुआ, जिस तरीके से the entire fiasco happened, you are the one I think who was silent about all of this and I felt like एक पर्सपेक्टिव हमें दे-, सुनने को मिल चुका है, बट कभी आपका साइड, आपका टेक हमें कभी सुनने को नहीं मिला था।
समझ में आ रहा है क्या पूछ रहे हो? यार और मैं क्या करता
Like I don't want to spark any controversies over here कि मैं रिस्पेक्ट है सारे प्लेयर्स की, आपकी भी, but anything that you felt like you wanted to say and उस टाइम पे आप नहीं बोल पाए थे, या फिर आपके साथ जो हुआ क्या वो सही था, क्या वो गलत था, कुछ आप अगर जितना आप कंफर्टेबल हो शेयर करने के लिए।
यार देखो, एक सिंपल सी बात है, अगर मुझे कंट्रोवर्सी करनी ही होती तो मैं तभी आ जाता ना। मैं बै- खाली मैं चुप क्यों बैठता?
राइट
मेरे को बस एक चीज़ बहुत ख़राब लगी उस टाइम पे। मैं आया नहीं, मुझे करना नहीं था क्योंकि मेरा स्टार्टिंग से ही रहा यार, एक्शन से प्रूव करते हैं बात करके ज़्यादा फ़ायदा नहीं है।
hmm hmm
हाँ वो मेरे से गलती होगी, मुझे एटलीस्ट अपना पार्ट रखना चाहिए था जो मैंने नहीं रखा, बट कोई बात नहीं। बट एक अगेन एक नैरेटिव सेट कर दिया गया था कि जो भी हो रहा है वो सारा मैं you know controlled by me है, जो कि नहीं, जो कि सच नहीं था।
correct
I was just you know I was not in the management. मैं जो मेरा रोल था मैं वही रोल था, that is of a coach, उतना ही मेरा काम है। उसके अलावा मेरे हाथ में वहाँ कुछ नहीं था। जो भी चीज़ें हुई हैं अब उसके बारे में मैंने ना बात करी ना मुझे करनी है, बट अभी अभी नहीं करनी है।
आगे निकल चुके हैं।
हाँ आगे आगे देखेंगे, बट मेरा मेरे कंट्रोल में नहीं है, नहीं थी चीज़ें बेसिकली, नहीं बोलना चाहूँगा मैं।
तो Aurum भाई हाँ बोलिए बोलिए।
और हाँ बोलो।
सो नहीं मेरा वही पूछना था कि जब ऐसा एक चीज़ हो जाता है जबकि एक suddenly you know you made it to the headlines not for the right reasons right and इतना backlash I am pretty sure उस टाइम पे बहुत चीज़ें आपके इंस्टा डीएम्स पे बहुत सारी अच्छी अच्छी मैसेजेस आ रही होंगी तब। And it was a harrowing experience right तो कैसे डील किए थे आपने?
मैं वही हैरान हो गया था देख के, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
लाइक like, वो टाइम पे जब पूरा लाइक like, किसी का सपोर्ट नहीं है nobody was there and you had to deal with it of course you had a vital vitality offer right there but as a player as an individual थोड़ा सा वो खराब भी लगता होगा। तो वो चीज को आपने कैसे डील किया? How did you tackle
मतलब यार मैं उस टाइम पे ज़्यादा सोचा नहीं था उसके बारे में उस टाइम पे, क्योंकि मैं ब्लैंक ही था ऑलमोस्ट। मैं आगे आगे के बारे में ज़्यादा सोचने में अपना टाइम लगाता था, डिस्ट्रैक्ट अपने आप को करता था, ये सब मैं ना दिमाग लगाऊं, आगे के बारे में ही सोचूं अब आगे क्या मतलब, क्योंकि वही था जिससे मुझे मुझे लगता है कि मैं रिडीम कर सकता था खुद को, क्योंकि अब पीछे के बारे में बात करें कोई फ़ायदा था नहीं उस टाइम पे, और आगे के बारे में ही सोच के ही कुछ आगे अगर मैं बड़ा कर पाऊँ, टीम मिले उसके साथ तो मैं काम करूँ, कुछ you know कुछ हो तो उस तरह से I think that was the route that I wanted to take.
hmm right
क्योंकि
एंड इसके बाद काफी लोगों का ये क्वेश्चन था कि जो saumraj है उन्होंने क्यों ट्रोल किया था ओरेंगुटन को ईएसएल के स्टेज पे जहाँ पे उन्होंने हु हु ओजी बोला था। तो इस चीज के पीछे जो बैक स्टोरी है वो बताई saumraj ने, उन्होंने क्या बोला वो भी आप लोग देख
What is who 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 हो गया यार। देखो डे थ्री था सुबह, और अ, सुबह हम लोग सब बैठे हुए थे अपने लॉन्च पे, सॉरी जो भी केबिन में हम लोग सब खा रहे थे। हमारी टीम, रौनक था बगल में, वो सामने एक बंदे को बोला कि ओजी के बंदे को बोला कि तुम्हारा जो हैशटैग टू का कर्स है इस बार भी वो सेम मत कर देना, फन वे में बोला। फिर उसका एकदम सीरियस रिप्लाई आया कि कुछ भी हो जाए एंटिटी से तो ऊपर ही रहेंगे। तो हम लोग सिर्फ ऐसा चारों एक दूसरे को देखे और समझ गए इसकी तो बजाना पड़ेगा। <laughs> और देखो क्या पता एक वो छोटा सा रीजन हो हमें और पंप करने का, मोटिवेट करने का। ऐसे हम लोग आए तो जीतने ही थे, बहुत लेट पता चला। डे वन और डे टू इतना चोक किए, ऐसा ऐसा थ्रो किए कि क्या ही बोले। हम लोग सबका मुंह बंद हो गया था, शायद से हम लोग बहुत ज़्यादा प्रेशर ले रहे थे, हम लोग बस खेल रहे थे, आ गए थे हम लोग खेलने, और मैच के अंदर हमारा मुंह बंद हो गया था, इवन मेरा भी हो गया था। फिर हम लोग को रियलाइज हुआ कि यार ये क्या हो रहा है। फिर हम लोग थोड़ा खुले, बात बात किए, कम्युनिकेशन इज द की। और तीसरा दिन आपको पता ही है क्या हुआ।
एंड इसके बाद आप लोगों को पता ही है जो एनटीटी के कोच है जाइपेक्स, उन्होंने ट्रोल करते हुए एक पोस्ट डाला था जहाँ पे उन्होंने टीम सोल को ट्रोल किया था। तो इस चीज़ के ऊपर saumraj ने रिएक्ट किया जहाँ पे उन्होंने अप्रिशिएट किया टीम सोल को, तो उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
एनी वर्ड्स फॉर रोक सको तो रोक लो, रोक दिया। <laughs> ऐसे ये मेरा ही लाइन था, जाइपेक्स भाई ने तो कॉपी पेस्ट कर लिया, अरे मैं बचा के रखा था, पर ठीक है, ऐसे वो लोग तो अच्छा खेल रहे हैं। पहले हम उन्हें क्या बुलाते थे याद है किसी को? <laughs> किसी को तो याद होगा। पर अभी वो लोग बहुत अच्छा खेल रहे हैं, इंडिया की टॉप परफॉर्मिंग टीम्स में आते हैं। It is very nice.